हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज तक आपने कई तरह के क्रिमिनल्स देखे होंगे, लेकिन क्या आप ऐसे शातिर साइको की कल्पना कर सकते हैं जो एक लड़की को प्रेग्नेंट कर दे और उसे पता तक ना लगने दे? खैर कोई बात नहीं, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी ही कहानी जिसमें आप और हम ठीक ऐसे ही साइको से मिलने वाले हैं। स्टोरी में घुसने के बाद तो आप पूरी तरह से खो जाने वाले हैं। सो जो सज्जन चैनल पर नए हैं वो फटाफट नीचे मौजूद सब्सक्राइब बटन के साथ साथ बगल की उस घंटे को ज़रूर दबा लेना, ताकि आगे आने वाली और भी ज़बरदस्त शानदार वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिले। हाँ तो कहानी की शुरुआत होती है सीजर नाम के शख्स के साथ। जनाब एक अपार्टमेंट की ऊंची दीवार पर खड़े ये बता रहे हैं कि उसके लिए खुश रहना कितना मुश्किल है। सीजर इतना दुखी रहता है कि उसके जीवन में अच्छी चीज़ें हो जाएं तब भी वो खुश नहीं हो सकता। अगली सुबह अलार्म बजता है और एक लड़की के साथ सोए हुए सीजर की आंख खुलती है। सीजर फटाफट अपने कपड़े पहनकर अपने सामान के साथ यहाँ से रवाना होता है और बाहर जाकर शावर लेता है। इसके बाद इसी अपार्टमेंट में सीजर अपनी कंसीयर्ज की ड्यूटी करने लग जाता है। अब उसके साथ सो रही लड़की क्लारा की भी आंख खुलती है और वो तैयार होने में लग जाती है। क्लारा इसी अपार्टमेंट में एक फ्लैट में किराए पर रहती है जहां सीजर नौकरी किया करता है। इधर काउंटर के पास बैठे सीजर के पास से उर्सुला नाम की एक बच्ची और उसके पिता गुजरते हैं, लेकिन तभी उर्सुला वापस पीछे आती है और सीजर के साथ कुछ पैसों का लेन देन करके वापस चली जाती है। इसके बाद क्लारा नीचे आती है और सीजर उसे न्यूज़पेपर देता है। इसी बीच वेरोनिका नाम की एक बुजुर्ग महिला अपने डॉग्स के साथ यहाँ आती है। वेरोनिका भी अपार्टमेंट में किराएदार ही थी। इसके बाद क्लारा ऑफिस के लिए निकल जाती है और सीजर अपार्टमेंट साफ करके अपनी माँ जो सिर्फ सुन सकती थी उससे मिलने हॉस्पिटल चला जाता है, जहाँ सीजर अपनी माँ से क्लारा की बात करते हुए कहता है कि वो उसे बिल्कुल भी खुश नहीं देखना चाहता। इसी दिन शाम को वेरोनिका सीजर के पास आती है और कहती है कि आज मुझे अपने दोस्त की बर्थडे पार्टी में जाना है, इसलिए आज रात तुम मेरे डॉग्स का ख्याल रखना। कुछ देर बाद बिल्डिंग की सफाई करने वाली महिला अपनी बेटी के साथ आती हैं और सीजर के साथ कुछ बात करके अपने काम लग जाती हैं। इसके बाद सीजर वेरोनिका के फ्लैट में जाता है और उसके डॉग की डाइट में खाने के साथ कुछ और भी मिला देता है। इधर क्लारा अपने फ्लैट में आ चुकी थी और सोने चले गई। यहाँ हम देखते हैं कि उसके बेड के नीचे सीजर सोया हुआ है, जो कि उसके सोने का इंतजार कर रहा था। क्लारा को नींद आते ही सीजर बाहर निकलता है और क्लारा को क्लोरोफॉर्म सुंघाने के बाद उसके कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में एक केमिकल इंजेक्ट कर देता है। ये करने के बाद सीजर उसके साथ रंगरेलियां मनाता है और सुबह उठकर क्लारा के टूथ ब्रश से ब्रश करके नहाने की तैयारी करने लगता है। सीजर हर रोज़ क्लारा को बेहोश करके उसके साथ शारीरिक संबंध बनाता और उससे पहले उठकर वापस चला जाता। आज सीजर उसकी रिस्ट वॉच लेकर जा रहा था, लेकिन बाहर निकलते ही सीजर को उर्सुला मिल जाती है और ब्लैकमेल करते हुए उसे एडल्ट वीडियो देने की डिमांड करती हैं। सीजर उसकी डिमांड पर हामी भरता है और यहाँ से आगे जाता है, जहाँ रास्ते में उसे वेरोनिका मिलती है, जो आज अपने एक ही डॉग के साथ बाहर जा रही थी। सीजर उसे पूछता है कि आज आपका दूसरा डॉग कहाँ है। इस पर वेरोनिका कहती है कि उसे डायरिया है, शायद उसने कुछ गलत खा लिया था। वो नहीं जानती थी कि ये सब सीजर का ही किया धरा है। खैर, आगे हम क्लारा को देखते हैं, जो फेस क्रीम लगाकर ऑफिस के लिए जा रही थी, लेकिन रास्ते में मिले सीजर को वो अपनी घड़ी खो जाने की बात बताती है। कुछ देर बाद उर्सुला सीजर के पास आती हैं और अपनी डिमांड की हुई वीडियो को लेकर उससे कहती हैं कि अब मेरा मुंह बंद रखने की कीमत सौ यूरो है। सीजर को ये सुनकर बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो उर्सुला से कुछ नहीं कहता। इसके बाद अपार्टमेंट का एक और किराएदार सीजर से मिलता है और उस पर गुस्सा करता है क्योंकि सीजर की गलती से उसके पौधे खराब हो गए थे। इसके बाद सीजर अपनी माँ से मिलने पहुंचता है और कहता है कि अब मैं क्लारा की मुस्कुराहट मिटाने के बहुत करीब हूँ। यहाँ हमें पता चलता है कि सीजर अपार्टमेंट में रहने वाले हर किराएदार को दुखी करने के मिशन पर निकला हुआ है। बिल्डिंग में वापस लौटने के बाद सीजर सफाई करने वाली महिला से मिलता है और कहता है कि आजकल किराएदार सफाई को लेकर काफ़ी शिकायतें कर रहे हैं, इसलिए ये लेडी अपने बेटे को डांटने लगती है और सीजर ये देखकर खुश होता है। इसके बाद सीजर क्लारा के अपार्टमेंट में सिंक को ठीक करने के बहाने पहुंचता है और उसकी रिस्ट वॉच को एसिड से खराब करके टेबल पर रख देता है। इसके बाद वो हमेशा की तरह क्लारा के बेड के नीचे छिप जाता है। क्लारा अपने बॉयफ्रेंड से बात करते हुए उसे अपने फ्लैट में मिल रहे अजीबोगरीब लेटर्स के बारे में बताती है। तभी उसे अपनी वॉच दिखाई देती है जो कि अब खराब हो चुकी थी। इसके बाद क्लारा सोने जाती है और उसे नींद आते ही सीजर उसे क्लोरोफॉर्म सुंघाकर हमेशा की तरह आज भी उसके साथ सो जाता है। अगली सुबह सीजर ने क्लारा के एक सेव में केमिकल इंजेक्ट किया और बाहर चला गया। कुछ देर बाद जब क्लारा उठी तो उसने पाया कि उसकी स्किन पर कुछ रैशेज हो रहे हैं। इसके बाद क्लारा बाहर आती है और सीजर से बात करते हुए ऑफिस चली जाती हैं। एक दिन का टाइम स्किप होता है और हम देखते हैं कि क्लारा की स्किन पर दाग धब्बे बढ़ते ही जा रहे हैं। उसे कमजोरी भी फील हो रही थी और उसका सर भी भारी था। इधर सीजर क्लारा के लिए वो अजीबोगरीब लेटर्स लिखने में जुटा हुआ था। वो लिखता है कि जल्द ही तुम्हारा जीवन दुखी दुख से भर जाएगा। कई दिन बीत गए और क्लारा फ्रस्ट्रेट होने लगी, लेकिन कुछ दिन बाद एक सुबह उसने पाया कि उसके चेहरे पर दाग अब कम होने लगे हैं। वो थोड़ा खुश हो गई और कपड़े लेने अलमारी की तरफ गई, लेकिन यहाँ उसके होश उड़ गए क्योंकि अलमारी में बहुत सारे कॉकरोच घुसे बैठे थे। वो भागकर मदद के लिए सीधा सीजर को बुलाकर लाए। सीजर क्लारा को अलमारी से कपड़े निकाल कर देता है और उसे कहता है कि क्या तुम्हें अब भी वो अननोन आदमी की अजीबोगरीब लेटर्स मिल रहे हैं। क्लारा हैरान रह जाती हैं क्योंकि वो सोच रही थी कि मैंने इसके बारे में तो सीजर को बताया ही नहीं था, लेकिन उसने ये सब पूछने की बजाय सिर्फ हाँ में जवाब दिया और ऑफिस के लिए रवाना हो गई। इधर सीजर हॉस्पिटल पहुंचकर अपनी माँ से बताता है कि अब वो चीज़ों को थोड़ा और नेक्स्ट लेवल ले जाने की प्लानिंग कर रहा है। ये सुनकर उसकी माँ बेचारे की आंखों में आंसू निकलने लगे। ये देख सीजर कहने लगा, सॉरी बट मैं अब ये सब छोड़ नहीं सकता क्योंकि मुझे जीने की एकमात्र वजह बड़े ही मुश्किल से मिली है। इसके बाद सीजर यहाँ से जाकर क्लारा के रूम में पेस्टिसाइड्स स्प्रे करवाने लगता है। इसी बीच अपार्टमेंट का मैनेजर सीजर के पास आता है और कहता है कि अब तुम्हारी लापरवाहियाँ बढ़ती ही जा रही हैं, कुछ ही दिन में तुम्हें छुट्टी देने की प्लानिंग चल रही है, तैयार रहना। वहीं दूसरी तरफ पुलिस ऑफिसर्स भी अपार्टमेंट में आते हैं और सभी किराएदारों को पुलिस स्टेशन में पहुंचने की बात कहते हैं क्योंकि क्लारा ने अपने साथ हो रही अजीब घटनाओं की शिकायत पुलिस से की थी। ऑफिसर को सीजर पर शक था क्योंकि उसके पास हर रूम की चाबी रहती थी, लेकिन सीजर बड़ी ही चालाकी से सब इल्जाम सफाई वाले के बेटे पर डाल देता है।
और पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है। इधर सीजर क्लारा को कॉल करके बताता है कि आपके रूम में सफाई और फ्यूमिगेशन करवा दिए गए हैं, जिसके बाद क्लारा बताती है कि वो रात तक पहुंच जाएगी। इसके बाद सीजर ने रस्सी और चाकू सहित कई सारे सामान पैक किए और सीधा क्लारा के रूम में जाकर छिप गया। काफ़ी समय तक इंतजार करने के बाद फाइनली क्लारा घर पहुंच जाती है, लेकिन सीजर की बदकिस्मती से आज क्लारा का बॉयफ्रेंड भी उसके साथ आया है। दोनों आते ही रोमांस करने में जुट गए और मस्त प्रोग्राम सेट करने लगे। अब ऐसे हालात में नीचे बैठे सीजर की हालत आप सोच ही सकते हैं। ऐसे में बौखलाहट के चलते सीजर के खुद के ही मुंह में क्लोरोफॉर्म गिर जाता है। अब बेहोशी के डर के मारे सीजर दरवाजे तक पहुंचने की कोशिश में जुट गया, लेकिन चाबी उसके इक्विपमेंट वाले बैग में रह गई थी और जनाब बाथरूम में जाकर बेहोश हो गए। अगली सुबह मार्कोस को उसका सामान वाला बैग मिल गया और वो इसकी छानबीन करने लगा, लेकिन क्लारा रोमांस के मूड में थी, सो उसने मार्कोस को इसे चेक नहीं करने दिया और अपने साथ बाथरूम की तरफ ले गई। इधर पीछे से मौका पाकर सीजर ने बैग से चाबी निकाल ली और दरवाजे की तरफ जाने लगा, लेकिन जैसे ही वो दरवाजे तक पहुंचा तो मार्कोस ने उसे देख लिया और उसके ठीक बाद क्लैरा भी यहाँ पहुंच गई। क्लाइमेक्स के इतना करीब आपको डिस्टर्ब करना ठीक तो नहीं है, लेकिन आपको याद दिलाना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो नीचे दिए गए लाइक बटन को आप प्रेस कर सकते हैं। सीजर अपनी सफाई में कहता है कि कल पेस्टिसाइड छिड़कते समय मेरा बैग यहीं पर रह गया, तो मैं बस वही लेने आया था, और दोनों ने उसकी बात मानकर बैग लौटा दिया। सीजर बाहर तो निकल गया, लेकिन सीढ़ियों में उसे मैनेजर मिलता है जिसने उसे एक लेटर दिया जिसमें लिखा था कि तुम्हें नौकरी से निकाल दिया गया है। इसके बाद सीजर वेरोनिका से मिलता है जो उसे कहती है कि हम तुम्हें बहुत मिस करेंगे, लेकिन सीजर उसे कुछ ऐसा कहता है कि वो दुखी होकर यहाँ से ही चली जाती हैं। वेरोनिका के जाने के बाद यहाँ क्लारा और मार्कोस आते हैं। आज क्लारा काफ़ी खुश दिख रही थी। वो सीजर से कहती है कि हम चार दिन के वीकेंड पर जा रहे हैं। क्लारा को इतना खुश देखकर सीजर बहुत दुखी होता है और अब चूंकि वो चार दिन के लिए बाहर जा रही थी तो सीजर उसे मार भी नहीं सकता था, इसलिए वो उसी रात बिल्डिंग की छत से कूदने का फैसला लेता है। लेकिन दीवार पर चढ़ने के बाद वो देखता है कि नीचे क्लारा और मार्कोस के बीच झगड़ा चल रहा है और वो वापस अपार्टमेंट की तरफ आ रहे हैं। दोनों तुरंत अंदर आए और हमें पता चलता है कि क्लारा चार वीक से प्रेग्नेंट है, लेकिन मार्कोस का कहना था कि हम पिछले छः महीनों से नहीं मिले और उससे पहले जब भी मिले तो हमने प्रोटेक्शन यूज़ किया था, तो फिर ये कैसे संभव हो सकता है। सीजर उनसे पहले यहाँ पहुँच चुका था और बेड के नीचे सोया हुआ उनकी बातें सुन रहा था। इसके बाद दोनों सो गए और सीजर ने दोनों को क्लोरोफॉक्स सुंघाकर क्लारा के साथ एक बार फिर से घिनौनी हरकत की। सुबह हुई और वो उठकर अपने अपार्टमेंट में चला गया। तभी मार्कोस उसका दरवाज़ा नॉक करता है और कहता है कि क्लारा के रूम में अभी भी कुछ कीड़े बचे हुए हैं, तो मेरे साथ चलकर चेक करूँ। दोनों क्लारा के रूम में पहुंचने पर हमें पता चलता है कि मार्कोस को सीजर की सच्चाई पता चल चुकी है। वो सीजर को दबोचने की कोशिश करता है, लेकिन सीजर ने एक कांच के टुकड़े से उसकी जान ले ली और बॉडी को बैथ टब में रखकर चाकू उसके हाथ में रख दिया ताकि जांच में ये लोग मार्कोस को खुद ही अपनी मौत का जिम्मेदार बताएं।
इसके बाद सीजर यहाँ से चला गया। अगले दिन पुलिस इन्वेस्टिगेशन टीम अपार्टमेंट पहुंचती है और सीजर से पूछताछ करती है, जिस पर सीजर कहता है कि अब मैं यहाँ काम नहीं करता। तभी उर्सुला आती है और सीजर को घूरने लगती है, क्योंकि उसे पता था कि ये सब सीजर का ही किया धरा है। सीजर जानता था कि उर्सुला मुंह खोल सकती है, इसलिए वो मौका मिलते ही उर्सुला के घर जाता है और सभी को क्लोरोफॉर्म सूंघाकर बेहोश कर देता है। सीजर ने उर्सुला से कहा कि मुंह खोला तो तुम्हारे साथ साथ मैं तुम्हारे घर वालों की भी जान ले सकता हूँ। उर्सुला सीजर की धमकियों से डर जाती है, इसलिए उसने अगले दिन पुलिस से पूछताछ में कुछ नहीं बताया। आखिर में हम क्लारा को देखते हैं जो अपनी माँ के साथ अपार्टमेंट छोड़कर घर जा रही हैं। सीजर ने उसे सांत्वना दी और विदाई दे दी। अब कुछ दिन का टाइम स्किप होता है और हम क्लारा को देखते हैं जो अपने बच्चे के साथ समुद्र किनारे घर की छत पर खड़ी थी और वो बहुत खुश थी, क्योंकि उसे लग रहा था कि ये बच्चा मार्कोस का ही है, किसी और के साथ तो उसने संबंध बनाए ही नहीं थे। लेकिन तभी उसकी खुशियों का पहाड़ गिराने वाला लेटर आता है, जिसमें सीजर की पर्सनल डायरी और एक लेटर था जिसमें लिखा था कि कैसे उसने अपनी ज़िंदगी में कुछ खुशी के पल लाने के लिए किया था। साथ ही उसने लिखा कि आशा करता हूँ कि तुम हमारे बच्चे को देखकर हमेशा मुझे याद करती रहोगी। ये देखकर क्लारा के होश उड़ जाते हैं और वो अपने बच्चे को गले से लगाकर फूट फूट कर रोने लगती हैं। इसके बाद हम दाढ़ी बनाते हुए सीजर को देखते हैं जो कहता है कि अब मैं खुश रहने के लिए मेरी हर संभव कोशिश करूंगा। इसी के साथ कहानी की हैप्पी तो नहीं लेकिन एंडिंग हो जाती है। क्लारा के साथ दरिंदगी करने वाला व्यक्ति अभी भी जिंदा है, तो हैप्पी एंडिंग का तो सवाल ही नहीं उठ सकता। खैर, आपके इस स्टोरी पर क्या विचार हैं कमेंट्स में हमें बताना ज़रूर। और अधिक जानना चाहते हैं तो बता दें कि मूवी का नाम Sleep Tight था, जो कि साल 2011 के दौरान रिलीज़ हुई। साथ ही अगर बात करें फिल्म की रेटिंग की तो फिल्म को IMDb पर 7.2 स्टार्स मिले थे। और हाँ, अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल की घंटी को भी ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि आगे आने वाले और भी ज़बरदस्त वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।